तो यहां पे जो अंडर कटे हों हम लोग मैसिम पर साइट 0.8 तक कर सकते हैं और उससे ज्यादा करेंगे तो वह क्या हो जाएगा शेरिंग हो जाएगा कमपोर्ट के साथ वह आएगा नहीं पाट तो बाहर निकलेगा सब्सक्राइब तो यहां पर इसको आफ कर देता हूं पार्ट को अपस्वान करेंगे तो यहां पर देख सकते हो पिजेक्शन के रिए हम लोग अभी यहां से एक्टिवेट कर लेंगे मूंग का कमाड़ कर दो तो देखिए यहां पर यह कंपोनेंट पहले ऐसा था अभी आम लोग इसको एक्टिवेट कर लिया लेकिन यह कंपोनेंट बाहर आने के लिए है अब लोग को सपोर्ट लेना है स्टिपर प्लेट का तो हम लोग इसमें स्टिपर प्लेट कर देते हैं तो इस तरीके से यह प्लेट उसको बाहर लेके आएगा ठीक हैं कि अभी यह जो कोर इंसर्ट है कोर इंसर्ट से लगवख 5 mm डिस्टन्स है ज्यादा हम लोगों ने श्ट्रोक ले लिया इसके इसके बाद यह कंपोन्ट सीधा नीचे फॉन करेगा को इंसर्ट्रक्शन इजी है ऐसे नीचे गिर जाएगा ठीक है मोलिंग होके नीचे गिर जाएगा झाल झाल तो अब शैघ्वा यह जो कॉंपाँटे ब्लू क्लर में है वह बाहर निकलेगा की इसको फोर्स करेगा यहां से रिलीज होने के रिए वह एक्सपांड होके वहां से रिलीज हो जाएगा और फिर नीचे गिर जाएगा जैसे यहां से वापस अपना साइकल कम्प्लीट करने के लिष्टी पर पिछाएगा पिर नया पार्ट इजक्शन में भर जाएगा फिर वह बाहर गिरेगा इसी तरह से सैकल चलता रहेगा तो यहां पर नहीं आना चाहिए जैसे कि अब अगया वाला यह उपर वाला काफी शारप है तो इसके बाहर निकलता है उसके मोड के बाहर तो क्या हो जाता है और जब अब उस पार्ट को मतलब अंडरकुट बढ़ा के फाइदा नहीं हम लोगों चली गए नहीं फिर अंडरकुट मिलीगा ही नहीं तो इसको आपको यहां पर इस इस कॉर्णर पर हलका सा रेड़ेश देना चाहिए कम से कम 0.5 तो उससे क्या होगा यह कंपोर्ण को स्प्लीप होने में मदद करेगा और यह बाहर निकलेगा कि अभी मैं इसको अब्जेक को हैट कर देता हूँ और इसमें रेड़ेस हम लोग को देना है इसी एज में करेड़ेस होना चाहिए तो रेड़ेस के वैसे वह कि अब यहां पर रेड़ेस रहेगा तब ही जाके कंपोर्ण कि पहार आएगा नहीं तो वहीं पर शेरिंग हो जाएगा वह जो रिंग रहेगा अंडर कट्वाला वह आपके कंपोर्ण पर आए गए नहीं ठीक है रविन क्लेर होगे आपको यह चीज प्रेड़ेस है ठीक है और यह देखिए थोड़ा सा कंपोर्ण हम लोगों 0.1 मिसमें रखा है पोर में बाकी पूरा का पूरा स्टिपर के उपर लिया है उसको आम लोग को पुश पार लेना है जो भी आपका कोर का कोर इंसर्ट का हाइट रहेगा उससे पांच ज्यादा मतलब ऐसा अगर मोल लगा है मोल्डिंग मशीन में तो यह जो इसका हाइट रहेगक से यह ज्यादा तीक उसके बाद कोशिकर 1050ohn जागरा है रहें वरभ लेकिन जब आगे आता है तो मेशनां की डीच़को कोन लेक्वार तो इसको अगे लिखे आएगा यहां से आहरे लोगों को रोड डालने पड़ेंगी ठीक वो रोड क्या कैसे बटेंगे जैसे की इस प्लेट में हम लोग एक रोड प्लांग करेंगे कि ट्वेंटी डायमेटर का इस हम लोग शिक्टीन का रोड विसमें प्लांग कर सकते हैं कि यह रोड कनेक्ट रहेगा आपका कि इस प्लेट के साथ है कि यहां तक आएगा वह कि थोड़ा सांदर भी डाल सकते पॉकेट करके आप अच्छा गैडिंग चाहिए तो और यहां पर दोनों सेट से बोल्ट लगेंगे पत्ताब उपर से भी आपको बनाना पड़ेगा कि टैपिंग का होल रहेगा वहाँ पर आपको कि क्लियरंस होल देना पड़ेगा जैसे कि जो भी टैपिंग किया रहेगा आपने कि इस तरह के से बोल्ट बनेगा और इस राड में दोनों इंट पर टैपिंग रहेगा इसके अंदर तो यह राड इस प्लेट में ऐसा थोड़ा सा गैडिंग होके यह प्लेट को 00 मैच रखके आप बोल्टिंग कर सकते हो गैडिंग रखना अच्छा है गैडिंग रहेगा तो राड शिफ्ट ने बता इसमें लोग पॉकेट कर सकते प्लेट में इस तरीके से आपको पॉकेट बनाना है उसके साथ राड को गाइड करना है और फिर जैसे यहां पर आपको पीछे से बोल्ड लगेगा इजक्टर प्लेट में तो दो प्लेट आपने लगाई है तो उ उसके अंदर इजक्टर पीन का कॉलर जैसा लोग लगाते हैं वैसा कॉलर इसमें डाल सकते हो दूसरा प्लेट में यहां पर लगा देता हूँ कि यह आपका पीन का कॉलर रहेगा इस तरीके से यहां पर पिन लगेगा और यह पिन यहां पर रिलीज हो रहेंगे यह प्लेट में बड़ा बोल रहेगा इस प्लेट में और यह यह इस तरह से प्लेट को कनिक्ट हो रहेगा यह से कम से कम दो और ज्यादा से ज्यादा चार आ और आ पको प्लान करने है आगे तो जो जब आगे आएगा ब यह कि इस तरीकिए से आगए थिक hey तरे पीच्छे से जाईगा क्लियर आ यह सर्ब्झे अर यह सब्सक्राइब को पीच्छे में करोड करें किया रहता है वह उसको उसको तो रिट्रेक्शन मोलते हैं या तो दूसरा आगे से जब क्याविटी प्लेट आएगा इस प्लेट को टच करेगा सामने से तो इसको पीछे लेके जाएगा यह तो लोग इसमें मोड में स्प्रिंग प्लान करते हैं यहां पर वो भी उसको पीछे लेके जा सकते इसका वर्किंग इस तरीके से होगा तो चार पिन लगेंगे मिनिममम दो पिन लगेंगे बड़े डाले तो आपने चार अच्छे लेते हमें से चार आप डलो यह चीज़ क्लेर होगे आपको रिजेक्शन का अभी यह कौन-कौन से टाइप की कंपट्ट में लें देखिए हर वो कंपट्ट जो क्लोच से लिए स्क्वेर भी हो सकता है अबनॉर्मल हो सकता है राउंड शेप हो सकता है बस आपको क्या प्रिकोशन लेना है जब भी आप के ठीकने सबकोश पर मिलेना है जैसे कि यहाँ पर बलू कलर का दिख रहे यही मेरा कोशन है कि इसको हमरे धाया कौछ आए है ट्रेश्टब लेके यह फिर इस टैब वहां पर आएगा हमारे कंपोननट पर पर आप तो स्टेप नहीं आएगा क्यों आएगा स्टेप इसका यह यह भी रीजन हो तका है कि अगर हम इसको थोड़ा से दूर रखेंगे तो परपेंडिकुलर मतलब जो फोर्स जो मतलब डायट जा रही है वो डिस्ट्रिबूट होगे मतलब थोड़ी सी इस डिरेक्शन में आके जिस डिरेक्शन हमारा हमारा अंटर कट है उससे इसली निकाल वाए इसका यह भी रीजन हो सकता है कि नहीं यह से कुछ नहीं इतना बड एक चीज़ और पूछने तर जो इसमें जैसे आपने इस ट्रेट डिगरी का रखिए यह तो काफी टाइम अगर चलेगा तो फिर हो जाएगा तो इसमें यह डिगरी नेगेटिव में लगते हैं कि उसमें और मैं वह पॉइंट बतने होना था कि यहां पर जैसे कि इसमें ल आप लोह को इस प्लेट में वह यह तो यहां पर आप लोगो को इस प्लेट में वेर एंडर खाल इसके बाद आपको सीधा लेना है कि तो वाँ पे आप लोगों इस प्रइट में भेंव प्रॉब्लिम कि ओक के के तु का दिजाइन होता है चीजिंड कमपों का जाएगा उसका वैसे उसका प्रॉपालfoot लेकिन कोई भी लिए बनाओ उसमें डिग्री देना इंपोर्टन्ट है तब ही मौल का लैक मिलेगा दूसरा उसमें आपको जैसे कि में यहां पर डिग्री देकर दिखा था अपको भी है दूसरा इसको जो रिटैन लिनी के लिए जो भी चीज आपके मोंड में हो सकता है मोल्डिंग मशीन के उपर रिट्रेक्शन रहेगा आपको एंशुर करना है कि पीछे आ रहा है बरबर मतलब उदर वो फैसिलिटी है मशीन के उपर वापको कि एंशुर करना है कि उस तो प्रॉब्लम आ गया मैं जो इसमें कि अ कि तो इस ताइप का हमारा स्ट्रीपर का काम था स्ट्रीपर एजेक्शन का कि यह एक एजेक्शन होता है जो हम लोग रेगुलर यूज करेंगे ठीक है कि लोट से लाले कंपोनेंट्स में लगता है अभी आंकुछ पी इंटरनेट कनेक्ट नहीं कर पा रहे है अब आपको यह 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 यूज करना है जैक्टर पीन इजक्टर स्लीव लॉक इजेक्टर लिफ्टर और इजेक्शन और यह एजेक्शन चेटाइप का आपको यह यह यूज करना पढ़ता है तो यह चटाइप हमेशा द्यान में रखें फिर अगले सेशन में कल कुछ और डिसकूस करेंगे यह वाले बज़े मिलेगा तो जब उससे हम लोग करेंगे उसको तब बोलेंगे वाइब प्रॉब्लम नहीं कोई प्रोब्लम नहीं कुछ प्रॉपनेट अभी है